हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं स्पोर्ट्स डायरेक्टर आरपी सिंह जी और वाराणसी में आए हैं। उनके आने का क्या मकसद है, हम उनसे बात करते हैं और जानना चाहते हैं। सर, क्या है काशी आने का मकसद है?
देखिए, काशी आने का मकसद ये था कि एक तो हमारा यहाँ पे रीजन ऑफिस भी है और दूसरा ये था कि जब पिछली बार हम आए थे तो आप लोगों ने बहुत बढ़ चढ़ के, आप जानते हैं कि जो स्वर्गीय पद्मश्री मोहम्मद शाहिद थे, उनका एक इशू था, उनकी मिसेज का कि एक टूर्नामेंट उनके नाम से कराया जाए। तो उस माननीय प्रधानमंत्री जी से भी मिलने जा रही थी, तो मैं उनके घर पे था, आप लोग भी उसके गवाह हैं। तो उस समय हमने कहा था कि बहुत जल्दी मोहम्मद शाहिद जी के नाम से, पहले तो वो स्टेट लेवल की बात हो रही थी, अखिल भारतीय प्रतियोगिता जो प्राइज मनी है, उन्होंने प्राइज मनी की भी बात नहीं की थी, तो प्राइज मनी प्रतियोगिता प्रदेश सरकार द्वारा कराए जाने की अनुमति दी गई। और उस समय मैंने कहा था कि बहुत जल्दी आप लोगों को मैं बताऊंगा, तो उसी के परिप्रेक्ष्य में बताना चाहूँगा कि प्रदेश सरकार ने यहाँ पे पद्मश्री मोहम्मद शाहिद जी के नाम से जो हमारी लालपुर की स्टेडियम है, जहाँ पे एस्ट्रोटर्फ लगा हुआ है, वहाँ पे इस वर्ष खेली जाएगी। अखिल भारतीय पद्मश्री मोहम्मद शाहिद के नाम से हॉकी प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा।
तो सर, ये सिर्फ इस साल होगी कि हर साल अब इसको आयोजित किया जाए?
नहीं नहीं होगी, जो कहा जा रहा है वो पक्का होगी भाई। उसीलिए तो महीना ये डेट जो मुझे मिली है, चूँकि आप जानते हैं कि इस समय वर्ल्ड कप की तैयारी हो रही है, जो सीनियर वर्ल्ड कप है इंडिया में हो रहा है, आप सब जान रहे हैं कि उड़ीसा भुवनेश्वर में ये 28 नवंबर से लेकर 16 दिसंबर तक विश्व कप हॉकी प्रतियोगिता चल रही है।
तो इसके लिए कोई महीना?
तो दिसंबर माह में कोई भी प्रतियोगिता कराए जाने की तिथि नहीं हो पा रही थी। पिछली बार भी मैंने यही कहा था कि हॉकी इंडिया से समय ले करके कराएंगे। तो मैं बताना चाहूँगा कि 24 जनवरी से लेके 31 जनवरी 2019 के लिए ये तिथियां आरक्षित हो गई हैं, तो उसी दरमियान ये प्रतियोगिता यहाँ पे होगी।
तो निश्चित तौर पर जब ईटीवी ने जो इनिशिएटिव लिया था उस वक्त मोहम्मद शाहिद जी की पत्नी अपने पति के पद्मश्री और सारे अवार्ड वापस करने की बात भी कही थी, लेकिन आज आरपी सिंह जी ने ये बनारस से घोषणा कर दी है कि 24 जनवरी से ये टूर्नामेंट मोहम्मद शाहिद के नाम पर वाराणसी में होगा और निश्चित तौर पर उनके परिवार के लिए ये बड़ी राहत की खबर है। गोपाल मिश्र, ईटीवी, वाराणसी। आपकी जो मांग थी उस पर कुछ स्पोर्ट्स डायरेक्टर ने आज अनाउंसमेंट किया है, क्या रही वो अनाउंसमेंट और कितनी खुशी है इस बात की अब?
जी। वो मतलब अनाउंसमेंट उन्होंने किया कि 24 जनवरी से लेकर के 31 जनवरी तक ये टूर्नामेंट चलेगा और वो सारे मीडिया के सामने उन्होंने अनाउंसमेंट कर दिया। तो ये मतलब हमें भी पता चल गया तो बहुत खुशी की बात है कि सरकार को जो मतलब हमारी मांग थी, जो हम अवार्ड वापस करने वाले थे, तो सरकार ने हमारी मांग को पूरी की और वो खेल निदेशालय से आकर के वो उन्होंने अनाउंसमेंट कर दिया कि 24 जनवरी से 31 जनवरी तक ये टूर्नामेंट चलेगा और प्राइज़ मनी के साथ। तो चलिए, बहुत बड़ी बात है, बहुत खुशी की बात है, इसलिए कि आज तक ये जो भी सरकार की है वो कभी इससे पहले नहीं हुआ है, मतलब जहाँ तक हमारे समझ की बात है। तो ये हम बहुत खुश हैं कि मतलब कि उनके नाम से अगर टूर्नामेंट हर साल नेशनल लेवल का हो रहा है तो ये हमारे लिए बहुत खुशी की बात है और हम बहुत खुश हैं। और ये जो भी कुछ हुआ है ये सब मीडिया वालों की वजह से हुआ है, etv bharat की वजह से। इसलिए कि हमारे, हम तो साल डेढ़ साल से हम ये आवाज़ उठा रहे थे, लेकिन हमारी आवाज़ सरकार तक पहुंच नहीं रही थी। और ये अगर मीडिया वाले नहीं होते तो हमारी आवाज़ सरकार तक नहीं पहुंचती। हम सारे मीडिया वालों का, etv bharat का हम बहुत बहुत थैंक्स कहना चाहते हैं कि उन लोगों की वजह से ही आज हमारी मांग पूरी हुई है।